देखे कांतारा जो है वो सिर्फ बॉक्स ओफिस पर ब्लॉक्बस्टर सावित नहीं वी है बलकि बहुत सारे लोगों का दिल भी जीत लिया है अब क्यार के ने भी बॉल्यूड के उपर ताना मारा है वो भी कांतारा फिल्म के कमाई को लेकर इनका ये कहना है कि साउथ वाली फिल्म जो हिंदी में डब होकर आती है वो 50 करोड से ज़्यादा की कमाई कर लेती है लेकिन वही पर थैंग और राम सेतू जैसी फिल्म में बॉक्स ओफिस पर दम तोड़ रही है कांतारा के जो एक्टर्स हैं उन्हें हिंदी दर्शक के जो लोग है वो जानते भी नहीं है फिर भी वो उस फिल्म को देखने के लिए जा रहे हैं जबकि बॉली उड के लोग जो अपने आपको सौग होसीत भगवान मानते हैं उनको लोग जानते भी हैं लेकिन उनकी फिल्म में देखने के लिए लोग नहीं जा रहे हैं इस तरह से बॉली उड के एक्टर्स को चुलू भर पानी में डूब मरना चीए फोन भूत, मिली और डबल एक्सल ये जो फिल्म में रिलीज हुई ये तो कांदारा के 36 दिन की कमाई के सामने टिक भी नहीं सकी हैं जो उनकी टोटल कमाई थी वो कांदारा के एक दिन की कमाई है टिकट विंडो का हाल बहुत बुरा है फिल्म निर्माताओं का मजाग करना बंद कर दो बॉल्यूट वालो मेरी सभी को सपष्ट चेतानी है क्योंकि पानी अब नाक से उपर गुजर चुका है आपके जो चुटकुले हैं अब वो किसी को स्विकार नहीं है तो कृपया करके आप फिल्में बनाना बंद ही कर दीजी कांतारा ने बड़ी से बड़ी बॉल्यूट के फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है कमाई के मामले में नतीजा ये हुआ कि राम सेतु और थैंग गॉड जैसी बॉल्यूट की बड़ी फिल्में इन्हें निकाल कर सिनेमा गर्मानिक कांतारा को लगा रहे हैं उसे दिखा रहे हैं उसे अब ज़्यादा स्क्रीन स्पेस मिल रहे हैं अभी भी ये फिल्म चल रही है एक महिने से ज़्यादा का समय हो चुका है तो सोच लिए कि कांतारा को लेकर लोग क्या क्या बाते कर रहे हैं कि RK South की फिल्मों को रिवीव भी नहीं करते हैं नहीं उसे उतना पसंद करते थे ये बात सामने आ चुकी थी लेकिन आज वो कांतारा की तारीफ कर रहे हैं ये अपने आप में गर्व की बात है गर्व की बात इसलिए भी है कि जब लोग आपके बारे में बात नहीं करते हैं जब लोग आपको इग्नोर करते हैं जैसा कि ये ने कहा कि कंणड़ा इंडस्टी को हमेशा से ही इग्नोर किया जा रहा था इसे भाव निये आरा रहा था है कि वह स़सistent एक लिटेशन है, उसका बजट कम है, कंड़ा इंडस्टी गभी उपर आही नहीं सके लेकिन जब आज उपर आ रही है तो ऑच दहल तो ये जहें है नहीं चैनel को सिर्फ किसी